ओम स्रीगने साय नमदूस्तू एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो अगस्त बुद्दुवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन कुम्बराशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक द्रश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आम अंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा समंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जिया दोस्तो साथी साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्य ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बढ़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उरजा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर शामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपके खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक ह होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती है यदि आप साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगे या दोस्तों साती साथ पैसे के लेंदेन में भी आज आपको सावदानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तथा तना काफी फायदेबंद साबित होगा दोस्तों साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अति आवसकता है अन्य था विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहे कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुचे जियां दोस्तों अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्य था इस्तिति आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदित समस् भी सुल जाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा कर रही होगी क्योंकि फ या फिर अपने मन की बात सेफ़ करना चाहते हैं तो वह बीजिब्ध कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल है दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घंश्रता आपको एक नए इस्पूर्ति प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रह नक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके उए सभी कार्रे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनेंगे वैपार को लेकर भी आज आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविस्ते में चल कर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उड़ जा सकती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साथिसाथ यदि आप उम्रदराज हैं तो संभव है की आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साती सात आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवजशक्ता पड़ सकती है दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात के लेते हैं, आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है, दोस्तो आज आप इश्नान आदिश निर्वत्र होने के बाद, अपनी श्रद्धा के अनुसार, अपनी सामर्थ के अनुसार, अन, वस्त्र और पैसे का दान, किछी जवर्तमंद को भगवान श्री गन जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे, और आपके जीवन में जो भी परिशाने चल रही हैं, समस्त परिशानियों को अंत करेंगे, और आपको जल्द ही सुब फोलो की प्राप्ती होंगी, और आपके समस्त कर रहें, बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद